हेलो बच्चों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे जो घनाभ होता है और घन होता है, इनके जो फार्मूले होते हैं वो कैसे आते हैं और कितने फार्मूले होते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग इसमें देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग सीखते हैं घनाभ क्या होता है। ठीक है, घनाभ जो है एक थ्री डी या त्रिविमीय आकृति है जो आयतों से मिलके बनी होती है। ठीक है, इस प्रकार से ये आकृति होती है, इसको हम कहते हैं घनाभ। ठीक है, इसका बढ़िया एग्जांपल देखें तो ये डस्टर होता है। ठीक है, एक घनाभ होता है, या कह लो कि ईंट जिससे दीवार बनाई जाती है वो ईंट भी क्या होता है, घनाभ ही होता है। समझ पाए होगे। इसमें अगर हम बात करें इसमें फलक कितने होते हैं, फलक इसको हम फेस भी कह सकते हैं। तो एक घनाभ में फेस अगर देखें तो इसको समझने के लिए हम ये डस्टर यूज कर रहे हैं। देखो इसके अगर फेस की बात करें तो इसका एक फेस ये है, ठीक है, और ऐसे इसी के जैसा एक फेस नीचे है, दो हो गया, एक आगे दिख रहा होगा ये फेस, और ऐसे एक पीछे है। ठीक, तो दो ऊपर और दो इधर से, चार हो गए ना। अब इधर भी एक फेस है और एक फेस इधर है, चार और दो छः हो गया, यानी फेसों की संख्या जो है कितनी है, छः है। या फलके जो है इसकी कितनी है, छः फलके हैं। ठीक है, और इसी में बात करें अगर हम इसके शीर्ष कितने होते हैं, शीर्ष यानी कि इसको हम कहेंगे वर्टेक्स। ठीक है, वर्टेक्स इसको भी देखते हैं कैसे। यहाँ पे शीर्ष वो होता है जहाँ पे दो तीन लाइनें आके मिलती है ना, जैसे ये लाइन अगर मान ले ये और ये ये सब आके यहाँ पे मिल रही है ना, तो ये जो इसका कोना है इसी को हम शीर्ष कह रहे हैं। ठीक, तो एक शीर्ष ये हो गया, एक इधर हो गया दो, एक ये हो गया तीन और एक ये हो गया चार। तो चार शीर्ष ऐसे ऊपर दिख रहे हैं और चार शीर्ष शीर्ष जो है वैसे नीचे है। ठीक है, या चित्र में देखें तो यहाँ पे एक शीर्ष ये, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक ये छूटा हुआ आठ, तो कुल मिला के आठ शीर्ष होते हैं। इसको यहाँ लिख देते हैं। ठीक है, अब बात करें इसमें किनारे कितने होते हैं, तो किनारों की संख्या जहाँ पे दो सतह या आप कह लो फलक आके मिलते हैं, जैसे ये एक सतह और ये एक सतह, ये दोनों सतह जहाँ पे मिला है तो ये एक किनारा बना हुआ है। ठीक है, तो इसको कहते हैं किनारा, इसी को एज भी कहते हैं, है ना, एज लिख देते हैं। तो कितने एज होते हैं इसमें, इसके लिए देखेंगे। देखो यहाँ पे अगर डस्टर देख रहे हैं ध्यान से, तो यहाँ पे एक किनारा ये है, एक ये, दो हो गया, तीन और ये चार, चार किनारे ऊपर दिख रहे हैं। और ऐसे ही चार किनारे अगर इधर देखेंगे तो एक, दो, इधर से तीन और ये चार, चार किनारे ये हो गए, आठ किनारे हो गए ना। अब इसमें भी तो ये सतह और ये सतह आके यहाँ मिली है, तो ये भी तो किनारा हुआ, एक किनारा ये, एक ये दो, और इधर से भी दो, चार, यानी चार ऊपर, चार नीचे और चार इस साइड, ठीक है ना। तो कुल मिला के इसमें जो किनारे हैं वो कितने होते हैं, बारह किनारे होते हैं, ठीक है। इसमें भी काउंट कर सकते हो, देखो एक ये हो गया, एक किनारा, दो, तीन, चार, चार ये हो गया, और इधर से चार देखो तो एक, दो, तीन, चार, आठ हो गया। अब ये किनारा नौ, दस, ग्यारह, बारह, कुल मिला के बारह किनारे होते हैं, ठीक है। तो इतनी बात सबको समझ में आ गया है। तो बात करते हैं इसमें घनाभ के सबसे पहले फार्मूले की, जो कि होता है क्या, घनाभ, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी इसको इंग्लिश में कहें तो होता है T S A, T S A of cuboid, यानी कि total surface area of cuboid. तो इसका फार्मूला लगभग सबको याद होता है, वो आता कैसे इस वीडियो में सीखेंगे, है ना, उसका प्रूफ यहाँ पे देखेंगे। तो देखो इसी जो घनाभ बना हुआ है इसी को हम यहाँ पे ओपन करने जा रहे हैं, ठीक है। ओपन यानी कि ये समझ लो एक बॉक्स है और इसके सभी जितने भी फलक हैं सबको ओपन कर रहे हैं। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, पहले एक फलक बना लेते हैं। ये कौन सा है, ये कह लेते हैं ये पीछे वाला है, एकदम पीछे जो बना हुआ है, ठीक। तो ये हमने यहाँ पे इसको रोक लिया है, मान लेते हैं ये ए बी सी और डी है, तो ए बी सी और डी, ठीक। पीछे वाला फलक ऐसे रुका हुआ है। अब यहाँ से इसको नाम दे देते हैं, ये ई है और ये एफ है, ठीक है। तो यहाँ से ये जो ई एफ वाला फलक है इसको हम ऊपर भेज रहे हैं, ऊपर। तो यहाँ से ऐसे जाएगा, ये खुल जाएगा ऊपर की तरफ, और डी से जुड़ा हुआ है ई, और ऐसे ही सी से जुड़ा है एफ, ठीक है। तो एक फलक हमने ऊपर ओपन कर दिया है, तो ई एफ हो गया, इसको हम जी एच नाम दे देते हैं। और ये ए बी से जुड़ा है, इसको नीचे खोलेंगे तो ए बी से जुड़ा है ऐसे यहाँ पे ओपन हो जाएगा इस प्रकार, और ए से यहाँ पे जी जुड़ा है और इधर बी से एच जुड़ा हुआ है इस प्रकार, ठीक है। तो अभी हम देख रहे हैं यहाँ पे तीन फलक हमने ओपन कर लिया है। अब इसी प्रकार से इधर वाला फलक भी ओपन करते हैं। तो यहाँ से देखो ये डी से ऐसे इधर जाएगा, तो डी से ई ही तो उधर जाएगा, ये ओपन होगा तो ई वाला पार्ट यहाँ पहुँचेगा, और इधर से जो जी है ए से जी ये इधर जाएगा, ठीक है। और इसी में बात करते हैं इधर, इधर वाला जब फलक खोलेंगे तो यहाँ सी से एफ ये बनेगा और बी से एच ये बनेगा, ठीक। तो कुल मिला के हमने यहाँ पे पांच फलक ओपन कर लिया है। अभी एक फलक बचा हुआ है जो सबसे आगे है, ठीक है, यानी ई एफ जी एच ये फलक अभी बचा हुआ है। तो इसके लिए यहाँ पे जगह चाहे तो हम ऊपर ओपन कर सकते हैं, हाँ ऊपर ही लिख देते हैं, यहाँ पे ई एफ लिखा है ना, यहीं से एक जोड़ के ऊपर बना लेते हैं।
ई एफ और ये हो जाएगा ई से जुड़ा है जी और एच, ठीक है। ये जितने भी फलक थे हमने क्या किया, इसको ओपन कर लिया, ठीक है। अब इसमें घनाभ की एक खास बात ये होती है कि घनाभ की जो यहाँ पे लंबाई, जैसे ये देखा जाए है ना घनाभ, तो यहाँ पे ये इसकी लंबाई कहलाती है जो ज़्यादा बड़ी होती है, ठीक है। और उसके बाद ये वाली चौड़ाई कहलाती है, ये कितना चौड़ा है, ठीक है, ये लंबाई हो गया, ये चौड़ाई, और उसके बाद ये बताता है कि ये कितनी ऊंचाई है, ठीक है। तो इसमें तीन चीज़ें होती हैं, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। तो ये लंबाई है, ये लंबाई है, ये और ये, ठीक है। ऐसे चौड़ाई देखेंगे तो ये है, ये है, ये सभी चौड़ाई है। ऊंचाई की बात करें तो यहाँ से ये पूरी ऊंचाई है, ये ऊंचाई है, ये ऊंचाई है और ये ऊंचाई है, ठीक। ये सब इसमें एकदम क्लियर होगा। अब यहाँ भी वही चीज़ लिख लेते हैं। देखो ये लंबाई, ये भी लंबाई, ये भी, ये भी और ये भी, सब लंबाई है। और यहाँ से जो सी एफ है, देखो यहाँ से सी एफ बी है, यानी ये चौड़ाई है, तो ये भी चौड़ाई होगा। अब यहाँ से एफ एच, एफ और एच देखेंगे तो ये एच है, यानी हाइट है, इसको भी हाइट कह देंगे। बी एच, इसमें देखोगे बी और एच, तो ये बी है और ये एच है, है ना। बी एच को यहाँ पे बी कहा जाएगा, यानी कि चौड़ाई बी है। और यहाँ से बी सी, बी से सी, एच है हाइट, यहाँ लिख लेते हैं हाइट, ये हाइट, ऐसे ये हाइट हो जाएगी और ये हाइट, ठीक। और जो सी एफ है ये बी होगा, यहाँ भी देखो सी एफ था तो बी है विड्थ, तो ये भी। और ऐसे ही ई डी, यहाँ से ई और डी जो है वो बी है, इसको बी लिख देते हैं, इसको बी लिख देते हैं, ठीक। अब ऐसा क्यों किया जा रहा है, क्योंकि हम यहाँ पे निकालने जा रहे हैं क्या, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। और घनाभ का जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा, इसके जितने पृष्ठ हैं सबका क्षेत्रफल निकाल के इसमें जोड़ दें, ठीक है। तो जितने फेस थे, फलक थे, उनको हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। और अब हम क्या करने जा रहे हैं, इन सभी का क्षेत्रफल निकालने जा रहे हैं। और ये जितने भी फलक हैं, आप देख रहे हैं छः फलक हैं, तो छः जो है वो आयत हैं। और आयत का क्षेत्रफल हमको पता होता है कि आयत का क्षेत्रफल जो है लंबाई गुणे चौड़ाई होती है। तो इसका एरिया निकालते हैं, अगर एरिया ए वन मान लेते हैं तो इसका जो लंबाई है एल है और चौड़ाई एच है, तो इसका एरिया हो जाएगा एल एच, क्योंकि ये आयत है, जो भी लंबाई और चौड़ाई उसी का गुणा करा दो। इसको ए टू मान लेते हैं और इसमें लंबाई एल है और चौड़ाई बी है, ठीक है, तो ये हो जाएगा एल बी। इसमें आओ तो यहाँ पे एल है एच है, ए थ्री मान लेते हैं, तो ये हो जाएगा एल एच।
इसको देखेंगे ए फोर मान लेते हैं तो ये हो जाएगा एल बी, ये एल है और ये बी हो जाएगा। इसको मानते हैं ए फाइव, तो इसका जो एरिया होगा बी और एच, तो बी एच हो जाएगा। और ऐसे यहाँ भी कहेंगे ये भी बी एच है, इसको हम ए सिक्स मान लेते हैं, ठीक। तो जितने भी फलक थे यहाँ पे इन सब का एरिया हमने निकाल लिया है। अब चूँकि यहाँ पे घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना था तो हमें जितने भी फलक हैं इन सब का एरिया सम करना होगा। तो A three, A four, A five और ए सिक्स, इन सब का एरिया आप सम करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे देखोगे ए वन का एरिया जो आया था वो क्या था, एल एच है, प्लस ए टू का एरिया आया है L B, plus A three का एल एच है, और ऐसे ए फोर का देखोगे यहाँ पे तो एल बी है, प्लस ए फाइव का बी एच है और प्लस ए सिक्स का भी बी एच है, ठीक। इतना जो है सबको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ से यहाँ देखो तो एल बी पहले लेते हैं, एल बी यहाँ पे है, एल बी यहाँ पे है, दो बार है, तो इसको हम ऐड करके टू एल बी लिख सकते हैं, प्लस अब देखेंगे बी एच, बी एच और बी एच दो बार है तो इसको हम टू बी एच लिख सकते हैं, प्लस एल एच और एल एच भी दो बार है तो इसको हम टू एल एच कर लेते हैं, ठीक। और अब देख रहे होंगे कि सब में यहाँ से टू कॉमन है, टू बाहर जाएगा, टू बाहर जाएगा तो यहाँ से बचेगा L B plus B H और प्लस का एल एच, ठीक है। ये, ये जो फार्मूला निकल के आया है यही क्या है, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है। एल टू बाहर होता है एल और ब्रैकेट के अंदर L B plus B H plus L H, ये फार्मूला होता है एक घनाभ के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का, ठीक है। इसको याद कैसे रखेंगे, तो घनाभ में हमें पता है लंबाई होती है, चौड़ाई होती है और ऊंचाई होती है, ठीक। तो यहाँ से देखेंगे अगर एल का बी से गुणा कराएं तो एल बी मिलेगा, तो इतना याद कर लो कि जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल इसमें टू बाहर होता है और अंदर का यहाँ पे हम तीनों बता देते हैं। पहला क्या हो गया एल बी, यहाँ से एल का गुणा बी में कराएंगे तो एल बी, बी का गुणा एच में कराएंगे तो बी एच, ये दूसरा वाला, और ऐसे लास्ट में एल का गुणा एच से करा लोगे तो एल एच मिल जाएगा, ठीक है। तो ये फार्मूला इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। इतना समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं कि घनाभ का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है।